फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel sonu jankinagar में। आज हम लोग class10 hindi chapter number 2 vish ke danth की कहानी के बारे में समझेंगे। कल हम लोग पढ़े थे भाग वन, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में, तो आज उसी का भाग टू है, पार्ट टू, जिसका नाम है vish ke danth। तो vish ke danth कहानी जो है एक मनोवैज्ञानिक कहानी है। इस कहानी में मध्यम वर्गीय परिवार की चर्चा की गई है। तो इस vish ke danth में जो भी ऑब्जेक्टिव बन रहे हैं एग्जाम के दृष्टिकोण से, उस ऑब्जेक्टिव की हम चर्चा करेंगे। तो vish ke danth पूछा जाएगा तो vish ke danth क्या है, तो एक मनोवैज्ञानिक कहानी है। इसके लेखक कौन है, तो नलिन विलोचन शर्मा इसके लेखक नाम। इनके पिता का क्या नाम था, तो इनके पिता का नाम पंडित रामावतार शर्मा था। इनकी माता का नाम रत्नावती शर्मा था। तो एक एक पॉइंट को ध्यान से देखना है और याद कर लेना है ताकि एग्जाम में कोई क्वेश्चन छूटे नहीं। उनकी माता का नाम रत्नावती शर्मा। अगर पूछा जाए कि नलिन विलोचन शर्मा का जन्म कहाँ हुआ था, तो पटना के बदरघाट में हुआ था। ठीक है, इनका जन्म कब हुआ था, 18 फरवरी 1916 ईस्वी में हुआ था। इनकी मृत्यु 12 सितंबर 1961 ईस्वी में हुई थी। तो vish ke danth किस तरह की कहानी है, एक मध्यम वर्गीय कहानी है, जो एक उच्च वर्ग के द्वारा मध्यम वर्गीय परिवार को हमेशा जो है ना दबाने की कोशिश की जाती है। खोखा खोखी ये शब्द जो है बंगला शब्द से लिया गया है। उसके बाद पूछा जाएगा कि सेन साहब की कितनी लड़कियां थी, तो सेन साहब की जो थी 5 लड़कियां थी। सोफर शब्द का अर्थ क्या होता है, ड्राइवर। मदन हमेशा किसके हाथों से पिटता था, अपने पिता के हाथों से पिटता था। गिरधर लाल कौन है, मदन का पिता। खोखा का क्या नाम है, तो खोखा का नाम है कासू। सेन साहब अपने पुत्र को बिजनेसमैन या इंजीनियर बनाना चाहते थे। मदन की उम्र कितनी थी, 5 या 6 साल थी। उसके बाद है मदन कासू के साथ किस खेल में शरीक होना चाहता था, तो मदन कासू के साथ लट्टू के खेल में शरीक होना चाहता था। मदन ने कासू के कितने दांत तोड़ डाले, तो मदन ने कासू के 2 दांत तोड़ डाले। मदन, मदन किसका पुत्र था, तो गिरधर लाल का पुत्र था। गिरधर लाल किसकी फैक्ट्री में किरानी था, तो आंसर होगा मुखर्जी साहब की फैक्ट्री में किरानी था। खोखा खोखी का अर्थ क्या होता है, चाचा चाची। तो ये vish ke danth कहानी आपको कैसी लगी, इसमें जो भी ऑब्जेक्टिव यहाँ पर हैं एग्जाम के दृष्टिकोण से इसको याद कर लेना है और उसके बाद अपने परीक्षा में जवाब देना है। तो इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करते रहें और ज़्यादा से ज़्यादा छात्रों में शेयर करते रहें। Thank you.